हेलो एवरीवन, chataka rasoi में आज हम बनाएंगे बहुत ही लाजवाब और बहुत ही डिफरेंट सी रेसिपी, जिसे खाने के बाद आप समोसे कचौड़ी खाना भूल जाएंगे। जब भी आपके घर में मेहमान आएंगे तब आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करेंगे। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है मैदा। यहाँ मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है और इसमें ऐड किया है नमक और अजवाइन। अजवाइन जब भी आप इसमें डालें तो हाथ से क्रश करके डालिएगा। ऐसा करने से जो मैदा है इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। और ये मैंने लिया है जो सबसे छोटा वाला मेजरिंग कप होता है ना, उससे माप कर मैंने आधा कप यानी कि पंद्रह एम एल मैंने लिया है सरसों का तेल। इसमें जो मोयन होता है वो सरसों के तेल का लगाएंगे तो इस रेसिपी का टेस्ट दुगना हो जाता है। और अगर आप सरसों का तेल नहीं इस्तेमाल करते हैं तो आप किसी भी ऑयल के साथ इसे तैयार कर सकते हैं। और ये देखिए, आपको हल्का सा इस तरह से बाइंड करके देखना है। जैसे ही आपको लगे कि डो बाइंड हो रहा है तो आप इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक डो तैयार कर लीजिए। और जो आपको इसका डो लगाना है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा आपको इसको टाइट लगाना है क्योंकि ये रखने के बाद हल्का सा सॉफ्ट हो जाता है। ये देखिए, इस तरह से हथेली से इसे गूंथते हुए आपको इसका एक बढ़िया सा डो तैयार करना है। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल रेसिपी है ये, जिसे समोसे कचौड़ी नहीं बनाना आता होगा ना, वो भी इस रेसिपी को बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच करिएगा, बीच में स्किप मत करिएगा। ये देखिए, डो हमारा बिल्कुल तैयार है और अभी हम इसको अच्छे से रब करके कम से कम 10 से 15 मिनट ढक कर रख देंगे। और तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ लिए हैं उबले हुए आलू और उन्हें मैंने हाथ से मैश कर लिया है। बहुत ज़्यादा आपको मैश नहीं करना है आलू को। फिर इसमें डालिए बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, अदरक और धनिया। धनिया थोड़ा ज़्यादा डालिएगा और थोड़ा सा डाला हमने इसमें नमक और लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, काली मिर्ची पाउडर और ये है अमचूर पाउडर। आप सभी मसालों के साथ थोड़े से मैंने डाले हैं काजू। काजू को बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। काजू डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास काजू ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम स्टफिंग को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी और चटपटी स्टफिंग बनकर तैयार होती है ये। और ये देखिए, बस हमारी स्टफिंग तैयार है। अभी हम इसे भी साइड में रख देते हैं। और यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच मैदा और उसको हम पानी के साथ घोल कर एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। बहुत पतला पेस्ट आपको नहीं बनाना है, थोड़ा गाढ़ा सा आपको थिक पेस्ट बनाना है।
और ये देखिए 10 मिनट के बाद हमारी जो मैदा है वो अच्छे से तैयार हो चुकी है, सेट हो चुकी है। तो अब आप ना इसे काउंटर टॉप पर रखकर इस तरह से रब करते हुए चिकना कर लीजिए और इसके बड़े-बड़े दो लोइयाँ बना लीजिए। ये देखिए इस तरह से आपको ना एक बड़ा सा पार्ट इसका लेना है और इस तरह से आपको चिकना करना है पहले उसे और फिर इसको आपको बेलना है। तो जब आप इसे बेलें तो आप इसको ज़्यादा प्रेशर से मत बेलिएगा, क्योंकि इसमें जो साइड्स हैं उनमें भी क्रैक आ जाएंगे और बीच में भी क्रैक आ जाएगा। तो अच्छे से आप इसको बेल लीजिए पतला सा। फिर आप उस पर सारी ये जो स्टफिंग हमने तैयार की थी पूरी चपाती पर स्टफिंग लगा लीजिए। फिर स्टफिंग लगाने के बाद आप इसे इस तरह से रोल करते जाइए। रोल करिएगा थोड़ा सा प्रेस करते हुए, इसमें कहीं भी गैप नहीं रहना चाहिए। और लास्ट में आप इस वाले पोर्शन पर थोड़ा सा मैदा वाला डिप लगा दीजिए। मैदा का ये जो डिप है इसका अभी और भी यूज़ करेंगे हम, तो ये मत सोचिएगा कि इसी के लिए हमने इसे बनाया है। ये देखिए अब आप एक बार इसे रोल कर दीजिए तो ये सील हो जाएगा। और रोल करने के बाद एक नाइफ़ की हेल्प से आप इसके छोटे-छोटे पीसेस कट कर लीजिए। आपको जितने बड़े पीसेस रखने हो आप उतने बड़े पीसेस कट कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से हमारे सारे पीसेस बनकर तैयार हैं। और सारे पीसेस काटने के बाद आप एक प्लेट में लगाकर रख लीजिए। और अब ये जो हमारा मैदा वाला हमने डिप तैयार किया था ना, अब हमें क्या करना है, ये जो हमारे रोल्स हैं ना, इनको हम इस मैदा के घोल में डिप करेंगे। ऐसा करने से क्या होगा, ऑयल में जाने के बाद हमारी स्टफिंग जो है ना वो एक्स्ट्रा कुक नहीं होगी और बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। ये देखिए हमने इस तरह से इसमें डिप किया और गरम-गरम ऑयल में इसे डाल दिया। तो आप अगर चाहें तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको सारे ये जो हमने रोल्स बनाकर तैयार किए हैं एक एक करके मैदा के घोल में डिप करके पैन में डालते जाना है। और जब आपको इसको धीमी आंच पर आपको पकाना है, क्योंकि जब तक आप धीमी आंच पर नहीं पकाएंगे तो इनकी जो ऊपरी लेयर है वो तो सिक जाएगी पर ये अंदर से नहीं पक पाएंगे। तो ध्यान रखिएगा आपको धीमी आंच पर इन्हें पकाना है। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद आप इन्हें एक स्पून की हेल्प से पलट दीजिए। चम्मच से ना बहुत इजीली ये पलट जाते हैं, तो आप स्पून से ही पलटिएगा इन्हें। और धीरे-धीरे जब आपको लगे कि दोनों साइड से ये सेक गए हैं तो आप ये जो बीच वाला पोर्शन है ना उसको भी टर्न करके अलट पलट कर सेक लीजिए। बहुत ही बढ़िया स्नैक्स बनते हैं ये और बहुत फटाफट बनते हैं। आपके घर में जब भी अचानक मेहमान आ जाएं तो आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये वीडियो। ये देखिए थोड़ी देर के बाद ये हमारे क्रिस्पी रोल्स बनकर तैयार हैं।
और बहुत ही फटाफट बन जाते हैं ये। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है इन पर। और जब आप इन्हें बनाएं, आपके घर में कभी मेहमान आए तो आप ना इनको पहले से रोल्स बनाकर तैयार कर लीजिए और जब आपके रिलेटिव्स आएँ तब आप उनके सामने डीप फ्राई करके इन्हें गर्मा गर्म सर्व कीजिए। तो मैं आपको एक सर्विंग का तरीका बताती हूँ फ्रेंड्स, मैं किस तरह से इन्हें सर्व करती हूँ। जब ये रोल्स बन जाते हैं, इन पर ऊपर से डालिए हरी चटनी, और आप चाहें तो जो मीठी चटनी होती है वो भी इसके साथ डाल सकते हैं। हरी चटनी डालकर उस पर थोड़े से ये बारीक वाले सेब डाल दीजिए और धनिया डाल दीजिए, या आपके पास कोई भी नमकीन हो आप वो डाल सकते हैं। और थोड़ा सा इस पर मैंने डाला है केचप, और बहुत ही टेस्टी सा हमारा ये स्नैक्स बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर मेरे वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई रेसिपीज़ के लिए मेरी chataka rasoi से जुड़े रहिए। ये देखिए कितना यम्मी और टेस्टी हमारा nashta बनकर तैयार है।